सालों साल जमिं हाथों पैरों पर घंधगी मैल अगर आप हटाना चाहते हैं तो आज मैं आपको जो नुस्खा बताऊंगे इस नुस्खी जरिये फेंड्स आप मैल से चुटकारा पा सकते हैं, अपनी बोड़ी पर गंदगी को हटा सकते हैं और अगर आपके एडियां भी फट गई हैं, वहां पे बहुत ज़्यादा गंदगी बर गई हैं तो मातर आपको एक बार इसका यूस करना है और एक बार के यूस सही आपको इसका बहुत अच्छा फायदा मिलने वाला है तो चeluडिश शुरू करते हैं आजियाए स्नुसुकी को इस नुस्की को बनाने के लिए आप से लेना होगा लैमन आपको friends यहाँ पर आधा नीवू लेना है और आपको लेना होगा दूसरा तूथपेस्ट वाइट क्लर का आप तूथपेस्ट लीजिए आप जोन सा भी चाहे वो तूथपेस्ट ले सकते हैं जो भी आपके घर में अवेलवल हो मैं यहाँ पर friends ले रही हो कोलगेट को और आपको इनक दोनों का यूज कैसे करना है जिससे कि आपके बोड़े पर सालों साल जमी मैल गंदगी हमेशा के लिए हट जाए तो चले शुरू करते हैं आसके इस नुस्खे को सबसे पहले आपको लेना होगा एक क्लीन बाउल और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर चैनल पर लाए है तो गाई जल्दी जाए और चैनल को जल्दी से जुरूर सब्सक्राइब कर लीजे सबसे पहले आपको यहां पर लेना होगा तूथ पेस्ट को आपको इसमें थोड़ी सी मात्रा में कोलगेट एड़ करनी होगी इतनी मात्रा में कोलगेट आपके पैरों की गंदगी को दूर करने के लिए काफी रहेगी इसके बाद आपको इसमें एड़ करना होगा एलोवेरा जेल, आपको फ्रेंट्स इसमें एक चमच एलोवेरा जेल का एड़ करना होगा, इस तरह से आप इसमें एक चमच एलोवेरा जेल एड़ कर दीजे, और आपको मात्र अब इन दोनों चीजों को मिक्स करना होगा देखिए फ्रेंट से अच्छे से मिक्स हो चुका है अब आपको लेना होगा लैमन आप चाहे तो फ्रेंट इसमें नीवू का रस एड़ भी कर सकते हैं और उसके बाद जो नीवू बच जाएगा उससे मसाज भी कर सकते हैं लेकिन आप इस तरह से भी मसाज कर सकते हैं आपको नीवू का हलका सा रस इस तरह से बाहर निकालना है और उसके बाद इस पेश्ट को लैमन के उपर लगाना होगा और उसके बाद फ्रेंट आपको अपने फटी एड़ियों की अपने पैरों की हातों की कौने की या फिर घुटनों की जहां पर भी आपके बहुत ही जादा मैल चड़ गया है गंदगी हो गई है इस तरह से आपको उस एरिया की मसाज करनी होगी आपको इस मसाज को लगबग 10 मिनट तक करना होगा नीमो को आप हलके हातों से दबाते रहिएगा ताकी फेंट से आपका मैल तेजी से फुलाने में आपकी सहायता करें और आपकी स्किन एकदब से सौफ्ट और मुलायम हो जाए चैसे की आपकी बाकी बोड़ी पार्ट का रंग है अगर आप इसका यूज कर लेंगे तो आपके स्किन को तेजी से गोरा तो बनाएगा ही बनाएगा और वहाँ पे सालों साल जमी मैल और गंदगी को भी हमेशा के लिए रिमूफ कर देगा मार तर 10 मिनट की आपको मसाज करनी है हलके हातों से मसाज कीजे कोई भी आपको ज़्यादा प्रेशर या फिर ज़्यादा तेजी से मसाज नहीं करनी है हलके हलके हातों से मसाज करते रहिएगा ये आपकी स्किन के अंदर समाता रहेगा और वहाँ की गंदगी और मैल को फुलाता रहेगा लगातार दो दिन आपिस का यूज कीजिए और सालों साल जमी गंदगी और मैल से हमेशा के लिए छुटकारा पार लीजिए तो ये था आज का मेरा वीडियो आज के वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगे तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें, शेर करें और कमेंट्स के ज़रे भी मुझे जरूर बताए चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है यह चैनल पढ़ना है तो जल्दी जाए और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों